हालो फ्रेंज, वेलकम तो दे लास्ट रिव्यू, मैं हूँ आपका दोस इंदर जीत सिंग, सेफ्टमबर को अब तो बहुत बड़ी फिल्मों का महीना मानना ही पड़ेगा, क्योंकि शाहिद कपूर स्टार एंड शेद नारायन सिंग द्वारा डिराक्टी यही फिल्म, बत् गंटे का कट तो जनरल ही है, 24 गंटे में, इसी लिए फिल्म का नाम है, बत्ती गुल मीटर चालू, और बहुत ही बेसी कंसर्ट पकड़ा है, वैसे भी श्री नारायन सिंग बेसीक मुद्धों को पकड़ने में बहुत ही माही रहे हैं, जैसी कि उनकी लास्ट फिल्म, बत्ती गुल मीटर चालू को, स्टार कास की बात की जाए, तो चार बड़े चाहरे हैं फिल्म के अंदर, शाहिद कपूर, श्रदा कपूर, यामी गॉतम, और दिवेंदु शर्मा, और चारों का काम अच्छा खाजा लग रहा है, क्योंकि जिस तरह से उत्रकंड की लेकर, कॉंट्रवर्सिस भी काफी रही बैक एंड पर, जिसको देखते हुए, इसकी शूटिंग भी रोग दी गई, कभी copyrights के issues चल रहे थे, फिल्म को लेकर, कभी non payment of funds के issues चल रहे थे, बट फाइनली वीपुल के रावल को ही, original writer and story and screenplay writer बना गया, और उनी को ही, सिदार् पावजुद फिल्म फाइनली रिलीज होने जा रही है, 21st सेप्टमबर को, बागी box office पर कैसा कर पाती है, बत्ती किलमेटर चालो, ये 21st सेप्टमबर को ही का जा सकता है, टेलर बहुत अच्छा लगा, टेलर को देखकर बहुत पोजिटीव, एक महाल ट्यार हो चुका है फ थांकि व वाइज होती है